बाल मनोविज्ञान की इस कक्षा में आप सभी का स्वागत है। हम पिछली कक्षा में जीन पियाजे के सिद्धांत को देख रहे थे, उसमें हमने दो अवस्थाओं को देख लिया था। आज बाकी के अवस्थाओं को हम देखेंगे। आज हमारा बाल मनोविज्ञान का छठवां लेक्चर है, जो टॉपिक बचे हुए हैं वो हम कवर करेंगे। इसके पहले हमने कल जो देखा था एक बार उसका रिवीजन फटाफट करेंगे। कल हम जीन पियाजे का संज्ञानात्मक विकास का सिद्धांत देख रहे थे और ये सिद्धांत कैसे बना था, तो बच्चों के मानसिक विकास के आधार पर जीन पियाजे जी ने क्या किया था, संज्ञानात्मक विकास का सिद्धांत दिया था। इन्होंने अपने सिद्धांत में क्या बताया था कि बच्चों का जो विकास होता है वो चार अवस्थाओं में से होकर गुजरता है। तो ये चार अवस्थाएं जिसमें हम दो अवस्थाएं देख चुके थे, आज हम बाकी के दो अवस्थाओं को देखेंगे। कौन कौन सी अवस्थाएं थी, तो पहला था आपका इंद्रिगामक अवस्था जो जन्म से दो वर्ष का होता है। दूसरा होता है आपका पूर्व संक्रियात्मक अवस्था या जिसे हम क्या कहते हैं, प्री ऑपरेशनल स्टेज कहते हैं। ये कब से कब तक होता है, तो हमने देखा था कि ये दो से सात वर्ष होता है। साथ ही आपका स्टेज ऑफ कॉन्क्रीट ऑपरेशन, आज हम इसको समझेंगे, और स्टेज ऑफ फॉर्मल ऑपरेशंस, मूर्त संक्रियात्मक अवस्था और अमूर्त संक्रियात्मक अवस्था को हम आज समझेंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन भी हम देख चुके थे, ये सबका आप नोट्स बनाते चलेंगे, मैं बार बार रिपीट कर रही हूँ, एग्जाम में काम आएगा। चलिए आज हम देखेंगे तीसरा स्टेज जीन पियाजे के अनुसार, जो क्या है, मूर्त संक्रियात्मक अवस्था है। इसमें बच्चे की उम्र क्या होगी, इसमें बच्चे की उम्र जीन पियाजे ने क्या किया है, सात से ग्यारह वर्ष बांटा है। कहीं कहीं पर आपको बारह वर्ष भी देखने को मिलेगा। तो क्या है इस स्टेज की विशेषता, तो सात से बारह वर्ष या ग्यारह वर्ष इस अवस्था में बालक क्या करता है, विद्यालय जाना प्रारंभ कर देता है। आप देखिएगा जब बच्चा क्या होता है, मूर्त संक्रियात्मक अवस्था में प्रारंभ करता है या प्रवेश करता है, तब वह विद्यालय जाना प्रारंभ करता है। आगे देखेंगे घटनाओं एवं, अभी ये थ्योरी पढ़ते चलेंगे क्योंकि इस थ्योरी से ही आपके क्वेश्चन बनेंगे। वस्तुओं एवं घटनाओं के बीच समानता भिन्नता समझने की क्या होती, क्षमता उत्पन्न हो जाती। जैसे हमने देखा कि जब बच्चा जीरो से दो वर्ष का होता है तो वो इंद्रिगामक अवस्था में होता है, मतलब अपनी भावनाओं को किसके द्वारा प्रकट करता है, अपने संवेगों के द्वारा और शारीरिक क्रियाओं के द्वारा। उसके बाद दूसरा अवस्था हमने क्या देखा था, पूर्व संक्रियात्मक अवस्था। उसमें क्या होता है, बच्चे की भाषा का विकास होता है।
अब आता है आपका मूर्त संक्रियात्मक अवस्था, कॉन्क्रीट ऑपरेशन, जिसे हम क्या कहते हैं, इसे हम सात से ग्यारह का वर्ष कहते हैं। इसमें अब बच्चा निश्चित रूप से, आप किसी बच्चे को देखेंगे छह वर्ष की उम्र से बच्चों का एडमिशन शुरू हो जाता है। भले ही वर्तमान की शिक्षा नीति के अनुसार अब कई परिवर्तन हम देख रहे हैं, लेकिन जीन पियाजे के अनुसार जब ये सिद्धांत दिया गया था उस वक्त जो बच्चा होता था वो सात से ग्यारह वर्ष में क्या होता था, मूर्त संक्रियात्मक अवस्था में होता था, तर्क करना चालू कर देता था। साथ ही ये बच्चा इस अवस्था में ही स्कूल जाना प्रारंभ करता था, इसीलिए इसे हम प्रारंभिक विद्यालय की अवस्था भी कहते हैं। आगे बढ़ेंगे, इस अवस्था में बालकों में संख्या बोध, वर्गीकरण, क्रमानुसार व्यवस्था, किसी भी वस्तु, व्यक्ति के मध्य पारस्परिक संबंध का ज्ञान, ये सब क्या होता है, बच्चा समझने लगता है। निश्चित रूप से अब बच्चों का क्या हो रहा है, विकास हो रहा है। कैसा विकास? अब बच्चा तार्किक विकास की ओर बढ़ रहा है। बच्चा जो उसका मानसिक विकास का जो दायरा है वो निश्चित रूप से वो क्या हो रहा है, बड़ा हो रहा है। तो ये है हमारा कौन सा अवस्था, मूर्त संक्रियात्मक अवस्था। इसकी स्टेज क्या है, एज क्या है, सात से ग्यारह वर्ष। आगे बढ़ेंगे, वह तर्क कर सकता है। आप देखते चलेंगे इससे सवाल कैसे बनेंगे। संक्षेप में वह अपने चारों ओर के पर्यावरण के साथ अनुकूलन करने के लिए अनेक नियम को सीखने लगता है, वो जानने लगता है। अगर आप किसी बच्चे को बताएंगे ना कि किसी, अगर आप पौधों के बारे में बच्चों को पढ़ा रहे हैं, अगर बच्चा आपसे पूछेगा, आप बच्चे को बताएंगे कि ये पत्ती है, इस पत्ती का रंग हरा क्यों है, तो अगर आप बच्चे को बताएंगे कि ये क्लोरोफिल के कारण हरा होता है, तो निश्चित रूप से बच्चा जानने लगेगा, क्योंकि अब बच्चा इस स्टेज में आ गया है कि वो तर्क करने लगे, अब वो चिंतन करने लगे। आगे बढ़ते हैं। अच्छा, इससे सवाल कैसे बनेंगे, ध्यान दीजिएगा। आपका क्वेश्चन, वह अवस्था जब बच्चा तार्किक रूप से वस्तुओं व घटनाओं के विषय में क्या करता है, चिंतन प्रारंभ करता है। याद रखिएगा, जब आपसे सवाल पूछे कि वह अवस्था जिसमें बच्चा तार्किक रूप से चिंतन करना क्या करता है, प्रारंभ करता है, तो कौन सी अवस्था होगी आपकी, मूर्त अवस्था होगी, क्योंकि अभी हमने ही देखा है। तो ये क्या आपका मूर्त संक्रियात्मक अवस्था है। पूर्व तो नहीं हो सकता, क्यों? क्योंकि इसमें हम बच्चों को क्या देखते हैं, भाषा का विकास होता है, इसमें बच्चे के लैंग्वेज डेवलपमेंट होते हैं, इसमें बच्चा अनुकरण करता है, नकल करके चीजों को सीखता है, वो तर्क नहीं कर पाता। ये क्या आपका मूर्त संक्रियात्मक अवस्था, निश्चित रूप से ये क्या होगा आपका आंसर होगा। संवेदी प्रेरक अवस्था, आपका बच्चा क्या होता है, जीरो से दो वर्ष का होता है, वो इतना बोल ही नहीं पाता, सोच ही नहीं पाता, तो ये हो ही नहीं सकता। औपचारिक संक्रियात्मक अवस्था में बच्चे का जो तर्क करने का क्षमता होता है वो क्या होता है, और ज्यादा विकसित होने लगता है। चलिए अगला देखते हैं।
अगला क्वेश्चन है आपका, बालकों की सोच में अमूर्तता की अपेक्षा, ध्यान दीजिएगा सवाल पर, बालकों की सोच अमूर्तता की अपेक्षा, अमूर्तता की अपेक्षा मतलब आपका जो चौथा स्टेज है ना, कौन सा, मूर्त अमूर्त संक्रियात्मक अवस्था, उसकी अपेक्षा मूर्त अनुभवों एवं प्रत्ययों से होती है। निश्चित रूप से यहाँ पर क्वेश्चन में आपका क्या दे दिया, आंसर दे दिया है कि अमूर्तता की अपेक्षा मूर्त अनुभव एवं प्रत्ययों से होती है। तो वो कौन सी अवस्था होगी, तो कौन सी अवस्था होगी, मूर्त संक्रियात्मक अवस्था होगी। और मूर्त संक्रियात्मक अवस्था में बच्चे की उम्र क्या होती है, सात से ग्यारह वर्ष या सात से बारह वर्ष। तो यहाँ कहीं पर है जन्म से दो वर्ष नहीं, इसमें बच्चा क्या होता है, संवेदीगामक अवस्था में होता है, ये संवेदीगामक अवस्था है। दो से सात वर्ष नहीं, इसमें बच्चा पूर्व संक्रियात्मक अवस्था में होता है, ठीक। बारह से वयस्क, ये क्या है, अमूर्त है, चौथा स्टेज है आपका। अमूर्त की जगह पूछा है यहाँ पर, स्टार्टिंग में ही मना कर दिया, तो ये भी गलत, ये भी गलत, ये भी गलत। सात से बारह वर्ष बिल्कुल ये मूर्त संक्रियात्मक अवस्था को दर्शा रहा है। तो इस तरह से आप लोगों को सॉल्व करते चलना है। अगला क्वेश्चन है, वह स्तर जिसमें बच्चा किसी वस्तु एवं घटना के बारे में क्या करता है, तार्किक रूप से सोचना शुरू करता है। बिल्कुल अभी हमने देखा, तो वो क्या होगा, मूर्त संक्रियात्मक अवस्था होगा। संवेदन प्रौढ़ अवस्था नहीं, ये नहीं होगा आपका। औपचारिक नहीं, ये क्या है आपकी पहली अवस्था है। औपचारिक क्रियात्मक अवस्था को ही हम क्या कहते हैं, अमूर्त संक्रियात्मक अवस्था कहते हैं। तो ये क्या है आपकी चौथी अवस्था है। पूर्व क्रियात्मक अवस्था, इसे हम तीसरी अवस्था, सॉरी दूसरी अवस्था कहते हैं, और मूर्त संक्रियात्मक अवस्था इसे हम तीसरी अवस्था कहते हैं। तो आंसर क्या होगा आपका, तीन, मतलब डी। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब चौथा स्टेज है आपका अमूर्त संक्रियात्मक अवस्था। अमूर्त संक्रियात्मक अवस्था में क्या होता है, तो अब अमूर्त संक्रियात्मक अवस्था में बच्चे का जो सोचने, समझने, तर्क करने का, वो सब में अब क्या देखने को मिलेगा, हमें बढ़ोतरी देखने को मिलेगा। आप कैसे देखिएगा, पॉइंट से समझने का प्रयास करिएगा। यह अवस्था 12 वर्ष के बाद की है। इस अवस्था की विशेषता निम्न है। तो क्या क्या है इसमें, तार्किक चिंतन की जो क्षमता होती है उसमें अब और ज्यादा क्या होगा, डेवलपमेंट होगा। अगर आपसे पूछे तर्क करने की क्षमता सबसे पहले प्रारंभ कहाँ से होती है, तो याद रखिएगा मूर्त संक्रियात्मक अवस्था में होती है। अगर आपसे पूछे तर्क करने की क्षमता का जो और ज्यादा डेवलपमेंट होता है वो किसमें होता है, तो अमूर्त संक्रियात्मक अवस्था में होता है। समस्या समाधान की क्षमता का विकास, वास्तविक अवास्तविक में अंतर सम, समझने की क्षमता का विकास। निश्चित रूप से अब बच्चा बड़ा हो रहा है, आप खुद से कंपेयर करके देखिए, जब आप छोटे थे तो आप चीजों को किस रूप में लेते थे, फिर धीरे धीरे आप बड़ा बड़े होने लगे तो आप चीजों को और ज्यादा डीप में देखने लगे।
ठीक, वास्तविक अनुभवों को काल्पनिक परिस्थितियों में ढालने की क्षमता। अगर आप बच्चे को क्या करेंगे, कोई अब स्टोरी बताएंगे या कोई बात बताएंगे तो बच्चा क्या करेगा, उसके बारे में और सोचेगा, उसमें क्या करेगा, कल्पनाओं का समावेशन करना प्रारंभ कर देगा। तो ये होती है आपकी अमूर्त संक्रियात्मक अवस्था। अब बच्चा अधिक से अधिक कल्पना करने लगेगा, वो सोचने लगेगा कि इसमें और ज्यादा हम क्या कर सकते हैं, ये क्यों हो रहा है, मतलब अधिक सोचना प्रारंभ करता है। कब? जब वो बारह से अधिक वर्ष का होने लगता है। परिकल्पना विकसित करने की क्षमता का विकास, निश्चित रूप से परिकल्पना मीन्स आप कल्पना जो कर रहे हैं उसका क्षमता का विकास। विसंगतियों के संबंध में विचार करने की क्षमता का विकास। जीन पियाजे ने इस अवस्था को अंतर्ज्ञान कहा है। याद रखिएगा, अंतर्ज्ञान की अवस्था किसे कहा जाता है? तो जीन पियाजे के अनुसार अंतर्ज्ञान की अवस्था अमूर्त संक्रियात्मक अवस्था को कहा जाता है। तो ये तो उस समय की बात थी, लेकिन अगर हम आज वर्तमान की दृष्टि से देखें तो वास्तव में आपके जो बच्चे होते हैं ना, अब वो बहुत ज्यादा कह सकते हैं तर्क वाले होते हैं, बचपन से ही वो वैसा करना प्रारंभ कर देते हैं। तो ये है हमारे जो सिद्धांत चला रहा है, लेकिन वर्तमान परिस्थिति में अब चीजें थोड़ी चेंज हो रही हैं। जब आप एन ई पी ट्वेंटी ट्वेंटी देखेंगे, जो नया एजुकेशन पॉलिसी आया है, उसमें आप देखेंगे कि बच्चा क्या होगा, आप five plus three plus three plus four, ये आपकी न्यू पॉलिसी है, इसको हम डीप में पढ़ेंगे। अभी बस इतना जानिए कि स्टार्टिंग का जो पांच वर्ष है उसमें बच्चा क्या करता है, तीन क्लास तो नर्सरी आपका के जी वन के जी टू वहां से स्कूल जाना स्टार्ट कर देता है। तो आप समझ सकते हैं कि इतनी छोटी उम्र में बच्चा क्या करेगा, स्कूल जाना प्रारंभ करेगा। तो यही सब चेंजेस हमको देखने को मिलते हैं। एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से जीन पियाजे का सिद्धांत महत्वपूर्ण है, आएगा यहाँ से सवाल। चलिए, अमूर्त संक्रियात्मक अवस्था से क्या सवाल बनेगा? पियाजे के अनुसार निम्नलिखित में से कौन सी अवस्था में बच्चा अमूर्त संकल्पनाओं के विषय में तार्किक चिंतन करना आरंभ करता है? क्या पूछा है आपसे? अमूर्त संकल्पनाओं के बारे में। अमूर्त मतलब क्या होता है कि जिस चीज को हम देख नहीं सकते हैं, छू नहीं सकते हैं, लेकिन हाँ उसके बारे में हम विचार कर सकते हैं, कल्पना कर सकते हैं और तर्क लगा सकते हैं। तो ये क्या आपका अमूर्त संक्रियात्मक अवस्था है। तो क्या होगा आपका? संवेदी प्रेरक अवस्था नहीं, ये पहली अवस्था है। पूर्व संक्रियात्मक अवस्था नहीं, ये दूसरी अवस्था है। मूर्त संक्रियात्मक अवस्था नहीं, इसमें बच्चा अमूर्त चीजों को नहीं सोच पाता, अमूर्त चीजों को क्या करता है वो चौथी अवस्थाओं में समझता है। तो ये क्या है आपका? डी इज करेक्ट. चलिए, अगला सवाल है आपका, पियाजे के अनुसार बच्चा अमूर्त स्तर पर चिंतन, बौद्धिक क्रियाएं और समस्या समाधान किस अवस्था में करने लगता है? आपका क्वेश्चन में ही आंसर आपको दिख जा रहा है कि अमूर्त स्तर पर, किस स्तर पर? अमूर्त स्तर पर। देखिए डाउट में मत रहिएगा, अगर आपसे पूछे चिंतन वाली बात पूछे, तर्क वाली बात करे कि प्रारंभ करना स्टार्ट करता है, तो याद रखिएगा मूर्त संक्रियात्मक अवस्था आएगा। लेकिन वहीं पर बोले अमूर्त स्तर पर या वैज्ञानिक स्तर पर, तो वहां पर क्या आएगा आपका? अमूर्त संक्रियात्मक अवस्था आएगा, जो आपका चौथा अवस्था है। तो क्या होगा? ये भी नहीं होगा, ये भी नहीं होगा। हाँ, कौन सा होगा आपका? औपचारिक संक्रियात्मक अवस्था। अमूर्त संक्रियात्मक अवस्था का दूसरा नाम क्या है? औपचारिक संक्रियात्मक अवस्था, फॉर्मल एक्टिव स्टेज। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो यहां तक हमने क्या देखा? यहां तक हम जीन पियाजे के संज्ञानात्मक विकास को समझे, जिसमें जीन पियाजे ने क्या किया है, बच्चों के मानसिक विकास के आधार पर चार भागों में बांटा है, जिसमें पहली अवस्था आपकी कौन सी थी? जन्म से दो वर्ष थी। दूसरी अवस्था क्या थी आपकी? दो से सात वर्ष थी। तीसरी अवस्था क्या थी आपकी? तीसरी अवस्था आपकी सात से ग्यारह वर्ष या बारह वर्ष। और अमूर्त संक्रियात्मक अवस्था निश्चित रूप से इसमें बच्चा क्या होगा, बड़ा होने लगेगा और उसका और ज्यादा डेवलपमेंट होने लगेगा। तो ये तो हो गई जीन पियाजे की अवस्थाएं। अब हम नेक्स्ट टॉपिक को समझेंगे, समावेशी शिक्षा, जो अपने आप में एक बहुत ही महत्वपूर्ण विषय है, सब्जेक्ट है। इसको समझने से पहले आप लोगों के लिए एक इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन है। तो क्या है आप लोगों के लिए इंफॉर्मेशन? इंफॉर्मेशन ये है कि महिला पर्यवेक्षक का पोस्ट आ चुका है, जिसमें 440 पदों पर आपकी भर्ती होनी है और इसके लिए हमारे competition Community में ऑलरेडी 10 जुलाई, 10 जुलाई को कक्षाएं प्रारंभ हो रही हैं। तो आप अपनी तैयारी को सुनिश्चित करना चाहते हैं तो आप हमारे competition Community के साथ जुड़कर इसे बेहतर कर सकते हैं। इसके अलावा व्यापम के जो भी एग्जाम हो रहे हैं उसका भी आप तैयारी इनके साथ जुड़ के कर सकते हैं। साथ ही हमारा CGPSC Pre का एडमिशन प्रारंभ हो गया है, रजिस्ट्रेशन ओपन है, जिसमें स्टार्टिंग के जो 50 बच्चे होंगे उन्हें कितना डिस्काउंट मिलेगा। वैसे तो ये 21,240 है, लेकिन स्टार्टिंग के जो 50 बच्चे हैं उन्हें ये मात्र 9,999 रुपये में ही मिलेगा। और ज़्यादा इन्फॉर्मेशन के लिए ये नंबर दिया हुआ है, आप चाहे तो स्क्रीनशॉट ले सकते हैं और इस नंबर पे संपर्क कर सकते हैं। चलिए अब हम आगे बढ़ेंगे। हमारा टॉपिक था समावेशी शिक्षा, आज हम नया टॉपिक शुरू करेंगे। क्या होता है समावेशी शिक्षा, क्या महत्व है इसका, आज हम इसका एक परिचय देखेंगे। तो समावेशी शिक्षा ऐसी शिक्षा होती है जिसमें किसी भी बच्चे के साथ क्या नहीं किया जाता, किसी भी प्रकार का भेदभाव नहीं किया जाता। समावेशी शिक्षा का मोटिव ही यही है कि सभी के लिए समान शिक्षा, ये किसी भी बच्चे में भेदभाव नहीं करता है। समावेशी शिक्षा के माध्यम से चाहे वो बच्चा क्या हो, दिव्यांग हो या सामान्य हो या प्रतिभाशाली हो या गरीब हो या अमीर हो, हर तरह का बच्चा एक कक्षा में बैठकर अपनी कक्षाओं को, अपने अध्ययन को क्या कर सकता है, प्रगतिशील बना सकता है। तो ये समावेशी शिक्षा का उद्देश्य है। समावेशी शिक्षा करता क्या है, तो समावेशी शिक्षा बच्चों को एक ऐसे प्रेरक के रूप में तैयार करता है जो भविष्य में अपने लक्ष्य को, अपने सपने को पूरा कर सके। तो ये हमारा समावेशी शिक्षा है। क्योंकि आप सभी समझते होंगे पिछले में प्राचीन काल में बहुत से ऐसे बच्चे होते थे जिन्हें शिक्षा से वंचित रखा जाता था। क्यों? ये सब जाति भेदभाव के चलते, जिसके कारण कई बच्चे बहुत ज़्यादा पीछे रह जाते थे। उन्हें कई प्रकार के मानसिक दबाव, सामाजिक दबाव और बहुत सारी ऐसी परेशानियों का सामना करना पड़ता था, जिसके कारण वो विकास के स्तर में पीछे रह जाते थे। तो विकास के स्तर को बेहतर बनाने के लिए हमारा समावेशी शिक्षा लाया गया है और वास्तव में समावेशी शिक्षा अपने आप में एक सर्वश्रेष्ठ शिक्षा पद्धति है। तो समझेंगे, आज एक नॉर्मल इंट्रोडक्शन देखते हैं, फिर इसे हम और ज़्यादा डीप में समझेंगे। तो आप ये कक्षा देख सकते हैं, यहाँ पर आपको हर तरह के बच्चे मिलेंगे। ये एक प्रकार का क्या है, समावेशी कक्षा है, जहां पर एक शिक्षिका क्या कर रही है, जहां पर एक शिक्षिका सभी प्रकार के बच्चे, यहाँ पर देखेंगे आप दिव्यांग बच्चे भी हैं, यहाँ पर कुछ सामान्य बच्चे भी हैं, कुछ ऐसे बच्चे हैं जो नेत्रहीन हैं, सुन नहीं पाते हैं, वो भी बच्चे हैं। तो ये सारे बच्चे क्या है, आपके क्लास में एक साथ बैठकर समान रूप से क्या कर रहे हैं, अध्ययन कर रहे हैं। सामान्य बालक क्या होते हैं, तो देखिएगा सामान्य बालक में आपके सामाजिक रूप से जो विचलित रहते हैं वो भी बालक आते हैं, क्योंकि सामाजिक जो आपका समावेशी शिक्षा है ना, उसमें यही तो रहते हैं कि हर तरह के बच्चे को शामिल किया जाता है, माना जाता है। तो आपके जो शैक्षिक रूप से भिन्न बालक होंगे उनको भी शामिल किया जाएगा, उनको भी शामिल किया जाएगा। साथ ही मानसिक रूप से जो विचलित बालक होंगे उनको भी शामिल किया जाएगा, शारीरिक रूप से जो विचलित होंगे उन्हें भी क्या किया जाएगा, शामिल किया जाएगा। अब सबसे पहले हम एक एक करके समझने का प्रयास करेंगे कि आखिर ये शैक्षिक रूप से भिन्न बालक क्या होते हैं? तो शैक्षिक रूप से भिन्न बालक वे होते हैं जिनके पढ़ने का स्तर क्या होता है, भिन्न भिन्न होता है, अलग अलग होता है। मान लीजिए कुछ बच्चे ऐसे हैं जो पढ़ाई को बहुत अच्छे से करते हैं, उन्हें पढ़ना अच्छा लगता है, और कुछ बच्चे ऐसे होते हैं जिन्हें पढ़ाई क्या लगता है, एक बहुत मुश्किल लगता है, पढ़ना तो चाहते हैं लेकिन वो पढ़ नहीं पा रहे हैं। कुछ बच्चे तो लगता है कि चक्कर खाकर गिर जाएंगे, इतना उन्हें पढ़ाई डरावना लगता है। और कुछ बच्चे क्या होते हैं, हंसते खेलते पढ़ाई को करते हैं। तो कहने का मतलब ये है कि जो हमारा समावेशी शिक्षा है वो किसी भी प्रकार के बच्चे हो, उनका शैक्षिक पद्धति किसी भी तरह का उन सभी को शामिल करता है। वो बच्चा कहीं का भी हो, कैसा भी हो, उन्हें निःशुल्क पढ़ने का पूरा क्या देता है, अधिकार देता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। इसके अलावा शारीरिक रूप से भिन्न बालक का अर्थ क्या है? शारीरिक रूप से भिन्न बालक का अर्थ ये है कि जो बच्चे क्या होते हैं, जो शारीरिक रूप से अलग होते हैं सम अन्य लोगों से। जैसे कई बच्चे होते हैं जो सामान्य होते हैं, कुछ बच्चे ऐसे होते हैं जो दिव्यांग होते हैं, साथ ही नेत्रहीन होते हैं, ठीक से सुन नहीं पाते हैं, तो वो सारे बच्चे भी क्या होंगे, उन सबको शामिल किया जाएगा। समावेशी शिक्षा में इन सभी बच्चों को क्या किया जाता है, इंक्लूड किया जाता है, शामिल किया जाता है। और यकीन मानिए ऐसा नहीं है कि ये दया के पात्र होते हैं, वास्तव में जब इन बच्चों को ना पढ़ाया जाता है तो ये सामान्य जो आपके जो बच्चे रहते हैं ना उनसे भी आगे निकल जाते हैं। ठीक, तो ये है शारीरिक रूप से भिन्न जो बालक होते हैं। यहाँ पर एक चीज सुधार लीजिएगा आप लोग, ये सामान्य बालक के जगह आप एक चीज और कर सकते हैं, समावेशी शिक्षा। समावेशी शिक्षा, क्योंकि समावेशी शिक्षा में हम क्या कर रहे हैं, इन सभी को शामिल कर रहे हैं, ये भी ठीक है, लेकिन समावेशी शिक्षा में कौन-कौन से बच्चे होते हैं जिनको शामिल किया जाता है, ये बताने का उद्देश्य है। अगला क्या है, हाँ, ये बच्चे कौन है आपके, ये बच्चा जो है वो देख नहीं सकता और ये बच्चा जो है वो सुन नहीं सकता, तब भी ये समान रूप से साथ में पढ़ रहे हैं ना, तो ये चित्र क्या दर्शा रहा है, ये ये दर्शा रहा है कि बच्चा कैसा भी हो, किसी भी समाज से हो, किसी भी भाषा का हो, शारीरिक रूप से कैसा भी हो, उनका जो कह सकते हैं शिक्षा हो वो कैसा भी हो, तो सभी बच्चों को हम एक साथ लेकर पढ़ा सकते हैं या कर सकते हैं। इसके अलावा आप Hostel Warden बनने जा रहे हैं तो आप लोगों का ये एक नैतिक कर्तव्य ये है कि आप किसी भी बच्चे के साथ किसी भी प्रकार का भेदभाव नहीं करें। वास्तव में प्राचीन काल में इनके साथ बहुत भेदभाव हुआ है, इन्हें बहुत सारी तकलीफों का सामना करना पड़ रहा है, तो इन्हीं के उपचार के लिए ये सारी पद्धतियां लाया जा रहा है। ये क्या है आपकी, ये वो बालिका है जो देख नहीं सकती, देख नहीं सकते। अब जो बच्चे देख नहीं सकते उसके लिए भी क्या हुआ, आपका ब्रेल लिपि का आविष्कार हुआ है। ब्रेल लिपि को एक अलग से कक्षा में पढ़ेंगे क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट है, यहाँ से भी सवाल बनते हैं। तो ये सारे बच्चे को क्या किया जाता है, समावेशी शिक्षा में शामिल किया जाता है। ये बच्चे कौन है, ये वही बच्चे हैं जो दिव्यांग थे और इन्होंने अध्ययन करके, अध्ययन करने का मतलब सिर्फ ये नहीं कि आप किताबें पढ़ रहे हैं, अध्ययन का मतलब ये होता है वे सारी चीजें, मतलब लाइफ में जो भी चीजें होते हैं ना, उनमें वास्तविकता को समझना और अपनी डेली लाइफ में उसे अप्लाई करना। शिक्षा का ये उद्देश्य है। शिक्षा का उद्देश्य रोजगार प्राप्त करना नहीं है। शिक्षा का उद्देश्य है नैतिकता का विकास, सामाजिक विकास, मानसिक विकास, और आपकी जो भी स्किल डेवलपमेंट होती है वो किसके माध्यम से होती है, शिक्षा के माध्यम से होती है। तो ये सारी चीजें क्या है, समावेशी शिक्षा क्या है, एक पॉजिटिव रिजल्ट है। हम समावेशी शिक्षा करते हैं तो ये आपके पॉजिटिव रिजल्ट को ही दिखा रहा है। कौन, आपका ये इमेज। सामाजिक रूप से विचलित बालक भी जो होते हैं उन्हें भी क्या किया जाता है, समावेशी शिक्षा में शामिल किया जाता है। होता क्या है, सामाजिक रूप से पिछले पीछे विचलित बालक कौन होते हैं, जो कई घर ऐसे होते हैं जिनके यहाँ ठीक से खाने के लिए भी पैसे नहीं होते हैं, कुछ भी करने के लिए पैसा नहीं होता है, माँ बाप नहीं होते हैं। तो ये सब बच्चे क्या करते हैं, अपनी भूख मिटाने के लिए, करने के लिए, सब चीज़ों को, ज़रूरतों को पूरा करने के लिए क्या करते हैं, कार्य करते हुए आपको दिखेंगे। वास्तव में बाल श्रम अपराध है, किंतु आप तब भी देखते होंगे बच्चे आपको काम करते हुए मिलेंगे। तो इस तरह के भी जो बच्चे होते हैं ना, इन्हें पूरा अधिकार है कि ये अपनी शिक्षा को क्या कर सके, आगे बढ़ा सके, अपने शिक्षा कार्य को पूरा कर सके। वैसे अगर हम सामाजिक स्थिति पे जाएंगे, सामाजिक रूप से विचलित बालक, तो वैसे तो बहुत सारी स्थितियों का सामना करना पड़ता है। कई ऐसी घटनाएं हो जाती हैं जो बच्चा शेयर भी नहीं कर पाता है। तो सामाजिक रूप से विचलित बालक का मतलब ये है जो मानसिक रूप से भी विचलित होते हैं और शारीरिक रूप से भी विचलित होते हैं। उनका कई प्रकार से क्या किया जाता है, शोषण किया जा सकता है, किया जाता है। आप सोच भी नहीं सकते हैं कि बच्चों के साथ क्या कुछ नहीं हो जाता है, आप इमेजिन नहीं कर सकते। अगर आप न्यूज़ देखें, अगर ये सारी चीज़ें देखें तो आप विचलित हो जाएंगे। तो यही है, तो शिक्षा में यही समझाता है कि इन सब चीज़ों से हमें क्या करना है, बच्चों को बचाना है, हमें बच्चों को समझना है। ये भी एक इमेज है। क्या ये बच्चे पढ़ पा रहे हैं? नहीं पढ़ पा रहे हैं। इनका लाइफ जो है बस अपने पेट पेट भरने में ही, अपनी ज़रूरतों को थोड़ा पूरा करने में ही जा रहा है। तो समावेशी शिक्षा यही दर्शाना चाहता है कि आप बच्चा किसी भी प्रकार का हो, हम बच्चा को शिक्षा देंगे। समावेशी शिक्षा किसी में भेदभाव नहीं करता है। जैसा कि मैंने बताया कि इसका मोटिव ही है समान बालकों के लिए समान शिक्षा या सभी के लिए समान शिक्षा।
अगला क्या है, अब ये बच्चे ऐसे हैं जो क्या है, अनाथ है और ये भी अध्ययन कर रहे हैं। मतलब अगर बच्चा पढ़ना चाहता है तो भी पढ़ सकता है, उस पर हम किसी भी तरह का रोक नहीं लगा लगा सकते, तभी तो हमारे भारत में निःशुल्क शिक्षा चल रही है। आगे जब हम एनसीएफ 2005, आपका एनईपी 2020, ये 2020 आप देखेंगे, इसके अलावा और भी जो एजुकेशन है, पॉलिसी आई हैं, उन सबको एक एक करके समझेंगे। अभी बस इतना जानिए कि समावेशी शिक्षा क्या करता है, कैसा भी बच्चा हो उन्हें शामिल करता है। जैसा कि मैंने बताया कि सामाजिक रूप से प्रताड़ित जो बच्चे होते हैं, अब आप देखिए कि क्या होता है, कई कई घर में ऐसे होते हैं कि माँ बाप लोगों ने क्या कर दिया, चोरी कर दिया, चोरी कर लिए, ठीक है। कभी कभी उन पर बेवजह चोरी का भी इल्जाम लग जाता है, जरूरी नहीं है कि वो गलत होते हैं। किसी कारण से उनका घर टूट गया, किसी कारण से उनको जेल में डाल दिया गया, तो ये बच्चे क्या हो जाते हैं, असहाय हो जाते हैं, ये नहीं पढ़ पाते। तो ये वास्तव में ये हमारे समाज की रियलिटी है कि चीज़ें जितनी खूबसूरत दिखती होती नहीं है, इसके पीछे बहुत एक दुख भरा क्या होता है, दास्ता होता है, जो अपने आप में आप सोचेंगे ना तो खतरनाक होता है। तो आप जहाँ भी रहिए एक प्रकार से एक बच्चों की भावनाओं को समझने का प्रयास करें और उन्हें शिक्षा दे। शिक्षा का मतलब भी ये है कि आप उन्हें इतना अच्छा बनाएं, इतना परिपक्व बनाएं कि वो नैतिकता और सामाजिक मूल्यों को समझ सके। और क्या है, कई बार हम पढ़ाई के नाम पर बच्चों को प्रताड़ित करते हैं, मार कर पढ़ाना, उन्हें जबरदस्ती प्रेशराइज करना, तो ये सब चीजें क्या है, गलत है। बच्चों को मानसिक रूप से क्या करती है, एकदम दबाव जैसा महसूस कराती है, बच्चा डिप्रेशन में चला जाता है, बच्चे क्यों सुसाइड कर लेते हैं कभी-कभी। तो पढ़ाई को आप ऐसे करे आइए ना कि बच्चा को क्या लगे, खेल लगे, बच्चे को जैसे खेलना पसंद होता है वैसी पढ़ाई होना चाहिए। तो शिक्षा पद्धति को क्यों इतना बेहतर बनाया जा रहा है, ताकि हम बच्चों को जितना पढ़ाई के नाम पर जिन्हें हम बोझ देते हैं ना, तो वो उन्हें बोझ ना लगे, बल्कि खेल के माध्यम से हो। जब आप सीखने का मॉडल समझेंगे तो सीखने के मॉडल में एक तीसरा मॉडल है रचनावादी मॉडल। वास्तव में रचनावादी जो मॉडल है वो जो रटने वाली पद्धति है ना, उसका क्या करता है, विरोध करता है कि बच्चों को रटन प्रणाली से दूर किया जाए। रचनावादी मॉडल जो होता है समावेशी जो शिक्षा है उसका ही एक हिस्सा है। इसमें बच्चों को हम क्या करते हैं, खोजकर्ता के रूप में बनाते हैं, ताकि बच्चा क्या करे, उसका जिसमें इंटरेस्ट है वो जो करना चाहता है वो करे, ना कि आपका जो इंटरेस्ट है आप जो कराना चाहते हैं वो बच्चों पर थोपें। तो ये बिल्कुल गलत बात है। तो ये सब चीजें क्या होती हैं, सामाजिक रूप से बच्चे प्रताड़ित होते हैं। समाज में क्या आता है आपका परिवार, परिवार क्या है, हमारे समाज की छोटी इकाई होती है।
घर में जो टेंशन वगैरह होता है, लड़ाई झगड़ा, इससे भी बच्चा क्या होता है, प्रभावित होता है। हमें लगता है नॉर्मल लगता है कि अरे कुछ नहीं होता, लेकिन वास्तव में बच्चे पर इसका बुरा प्रभाव देखने को मिलता है। आजकल बच्चे ये सब चीज़ें बर्दाश्त नहीं कर पाते। क्या अगर आप पाँच साल के भी बच्चे हो ना, एकदम डांट दोगे, चिल्ला दोगे ना, तो उसे इतना दुख पहुंचेगा, क्योंकि उसको ऐसा लगता है जैसे उसके स्वाभिमान को ठेस पहुंच गया। आपको लगेगा ना ये पाँच साल का बच्चा है, लेकिन वो पाँच साल का भी बच्चा रहेगा ना, उसका भी अपना स्वाभिमान होता है। अगर वो कोई चीज लिख रहा है या पढ़ रहा है या किसी चीज से खेल रहा है, आप उसका बस खिलौना छीन लो या उससे कोई सामान छीन लो, वो देखना आपको ऐसे देखेगा जैसे जैसे सब कुछ उसका लुट गया हो, मतलब इतना दुखी हो जाता है। आप उसको डांट दो तो वो बच्चा बहुत दुखी हो जाता है। तो बच्चे क्या होते हैं, एकदम उनको ना प्रेम से कभी-कभी समझाना पड़ता है, एक एज के हिसाब से हमें बच्चों के साथ चलना पड़ता है, उनकी भावनाओं को ध्यान में रखना पड़ता है। हर टाइम हम उसे एक छोटा बच्चा छोटा बच्चा कहकर उसे प्रताड़ित नहीं कर सकते हैं। कभी-कभी हम उसे डांटने का मतलब प्यार भी समझते हैं, पर बच्चा क्या होता है, आपकी डांट को कभी-कभी अपने आप में एक दुखी का रूप ले लेता है। ऐसा समझ सकते हैं आप कि हम बच्चों को कभी-कभी ज़्यादा डांट देते हैं ना, तो बच्चे उससे बहुत ज़्यादा दुखी हो जाते हैं। और कभी-कभी बच्चे डरपोक पद्धति वाले भी हो जाते हैं। डरपोक पद्धति तो अलग होगा, प्रवृत्ति कह सकते हैं। डरपोक प्रवृत्ति वाले कैसे होते हैं कि अगर हम किसी बच्चों पर ज़्यादा दबाव डाल रहे हैं, यहाँ मत जाओ, वहाँ मत जाओ, ये मत करो, धूल में, और बच्चों के साथ एक चीज़ हम क्या करते हैं, धूल धूल वाली बात आई चूंकि अगर बच्चा धूल मिट्टी के साथ खेलता है तो हम उसे डांटते हैं, मारते हैं कि धूल में खेलता है, मिट्टी से खेलता है, कपड़ा गंदा हो जाएगा। तो नहीं, ये सब चीज़ें गलत हैं। आप उन्हें स्वतंत्र रूप से छोड़ दें, बस उन पर नज़र रखें कि कहीं कुछ गलत मत हो। वास्तव में बच्चा कुछ गलत नहीं करेगा, बस वो आप पर डिपेंड करता है कि आप बच्चे के साथ कैसा ट्रीट करें। तो बालकों के विकास में समाज का एक बहुत बड़ा रोल होता है, क्योंकि समाज समाज से ही बाकी चीज़ों का क्या होता है, विकास होता है। तो हमें इस चीज़ का ध्यान रखना चाहिए कि हम बच्चे को कैसा इन्वायरमेंट दें कि उसका विकास क्या हो सके, बेहतर हो सके। वही बात है ये कि हमने अभी बात की कि आप बच्चों पर किसी भी तरह का दबाव देकर उससे आप नहीं करा सकते कोई भी काम, तो आप उन्हें स्वतंत्र रूप से छोड़ दें। सफाई या डिसिप्लिन के नाम पर आप बच्चों पर दबाव मत डालें। चलिए, मानसिक रूप से विचलित बालक क्या होते हैं? मानसिक रूप से विचलित बालक का मतलब ये होता है कि किसी किसी बालक का क्या होता है, आईक्यू लेवल बहुत अच्छा होता है और किसी किसी बालक का आईक्यू लेवल जो होता है वो बहुत कम होता है। इसके बावजूद कई बच्चे आगे बढ़ जाते हैं क्योंकि उन्हें ऐसा इन्वायरमेंट दिया जाता है। तो समावेशी शिक्षा भी यही कहता है कि समावेशी शिक्षा के माध्यम से हम बच्चों को क्या करना चाहते हैं, समान रूप से उन्हें शिक्षा देना चाहते हैं और उन्हें आगे बढ़ाना चाहते हैं। तो आपका मानसिक रूप से भी जो विचलित बालक होगा ना, वो भी आगे बढ़ेगा अगर आप उन्हें ऐसा इन्वायरमेंट प्रोवाइड कराएंगे, ऐसा शिक्षा देंगे जो क्या होगा, समावेशी शिक्षा का रूप होगा। तो ये हो गया क्या हमारा, जितने समावेशी शिक्षा में बच्चे आ सकते हैं। अब क्या है, ये आपका क्वेश्चन है। समावेशी शिक्षा से बहुत सारे आपके क्वेश्चन बनेंगे, ये हम कल के क्लास में करेंगे। आज के लिए इतना ही, और पढ़ते रहिए, बढ़ते रहिए। Thank you.
अब करंट अफेयर्स की तैयारी होगी और भी आसान, क्योंकि जितने भी विद्यार्थी हो, चाहे आप किसी भी कोचिंग से क्यों ना हो, आप बिल्कुल निःशुल्क हमारे संस्था पर आकर पढ़ सकते हैं ऑफलाइन, बिल्कुल फ्री। समय होगा शाम को पांच बजे, माह के प्रत्येक दूसरे शनिवार को, और जगह होगा competition community, Mangla Chowk, Bilaspur. Thank you.
अगर आप चाहते हैं अपने कैरियर को एक नई दिशा देना और सुनहरे भविष्य को साकार करना, तो जुड़िए Competition Community के साथ। आज ही हमारे वेबसाइट के कैरियर पेज पर विजिट करें अथवा डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर दिए गए लिंक पर क्लिक करें। हमेशा आपके साथ टीम कोको।